हेलो my dear friends, कैसे हैं आप सब? I hope एकदम मज़े में होंगे। तो iPhone 14 Pro की वीडियोस जो है बहुत ही कम बनी है इस चैनल पर। तो आज मैं रिव्यू करूंगा iPhone 14 Pro का, जिसका कलर है ब्लैक। एक साल कंप्लीट होने वाले हैं इस iPhone 14 Pro को। तो एक साल में इसकी फ़िज़िकल कंडीशन कैसी है और आज के टाइम पे जिसको प्रो फ़ोन लेना है, मैक्स नहीं लेना है, तो उसके लिए ये फ़ोन कैसा रहेगा, वो सब आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। सो वीडियो एंड तक जरूर देखना और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। यहाँ पर गाइस इसकी फिजिकल कंडीशन पर आप लोग थोड़ा सा नज़र डालिए कि कैसी है। और यहाँ पर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस फ़ोन में मैंने कवर कौन सा यूज़ किया है पूरे एक साल। तो यहाँ पर कवर सिर्फ और सिर्फ एक ही यूज़ किया है, जो मैं आपको थोड़ी देर में दिखाने वाला हूँ। और इसकी कंडीशन फिजिकल कैसी, काफ़ी गंदी सी लग रही होगी आप लोगों को। यहाँ पर आप लोगों को पता होगा स्टेनलेस स्टील की ये जो बॉडी है, यहाँ पर फ्रेम है, बहुत ही जल्दी यहाँ पर जो है आपके फिंगरप्रिंट्स जो है वो आ जाते हैं। इसी वजह से आपको ये सिर्फ और सिर्फ फिंगरप्रिंट्स ही आपको नज़र आ रहे होंगे। बट यहाँ पर और भी कोई, अगर मैं बात करूँ फिजिकल और हार्डवेयर, मतलब कि कोई और स्क्रैचेस वगैरह की, तो यहाँ पर स्क्रैचेस यहाँ पर नहीं है। और एक आपको मैं बहुत ही ज़रूरी बात एक और आप बता देना चाहता हूँ, इसमें पूरे एक साल कोई भी स्क्रीन गार्ड मैंने यूज़ नहीं किया है, विदाउट स्क्रीन गार्ड फ़ोन को यूज़ किया है। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे स्क्रैचेस जो है फिजिकल जो है वो दिख जाएंगे, काफ़ी जो है स्क्रैचेस आ चुके हैं, क्योंकि एक साल तक अगर आप किसी भी iPhone को बिना किसी जो है टेम्पर्ड के यूज़ करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा जो है आपको फ़ोन में स्क्रैचेस जो है वो आ जाते हैं। और मेरे ही 14 Pro में सेम चीज़ हुई है। बट यहाँ पर एक चीज़ और मैं आप लोगों तक शेयर कर दूँ कि जो है विदाउट जब आप यूज़ करते हो स्क्रीन गार्ड iPhone को, तो ये काफ़ी फास्ट और काफ़ी अच्छा फील होता है। बट यहाँ पे सेफ्टी उतनी जो है फिर नहीं रह जाती, तो आपको काफ़ी सारे स्क्रैचेस वो डिस्प्ले पे आपको जो है वो दिख जाएंगे। बात करेंगे यहाँ पे ब्राइटनेस वगैरह की, तो वो ठीक ठाक ही है, बट यहाँ पर जब धूप में आते हो तो आपको ब्राइटनेस थोड़ी सी डाउन हो जाती है। सेम टू सेम वही प्रॉब्लम है, चाहे आप कोई नया फ़ोन लो या फिर पुराना लो। बात करेंगे इस कवर कौन सा यूज़ किया, तो ये गंदा सा आप लोग देख रहे हैं, एक साल हो गया इसको मैं अब फेंकने वाला हूँ। तो एक साल से सिर्फ और सिर्फ यही कवर मैं यूज़ कर रहा हूँ। ये कवर्स जो है मिनी बेसे में मंगाता हूँ, तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के मुझे कवर लगते हैं वैसे। और यहाँ पर गाइस और भी बात करूँ अगर फिजिकल कंडीशन की, तो ओवरऑल मैं कहूँगा काफ़ी सही है, टूटा नहीं है और गिरा नहीं है। लेकिन सबसे जो है डरावनी बात आप लोगों के सामने है वो ये है इसकी बैटरी हेल्थ। 87% बैटरी हेल्थ बची है। और जो है इस फ़ोन को यूज़ कितना किया, बहुत ज़्यादा ये फ़ोन यूज़ हुआ है। एज अ प्राइमरी डिवाइस मैंने इसको बहुत ज़्यादा यूज़ किया हुआ है, इसलिए इसकी जो बैटरी हेल्थ है वो पूरी की पूरी जो है वो डाउन हो चुकी है। अभी एक साल कंप्लीट हुआ भी नहीं है और जो है 87% बैटरी हेल्थ जो है वो ड्रेन हो चुकी है। कुछ टाइम पहले मैंने वीडियो बनाई थी, आप लोगों को दिखाया था iPhone 14 Pro Max जो था मेरे पास 6 महीने उसको यूज़ किया था बहुत ही नॉर्मल और अच्छे तरीके से, जिसमें गाइस जो है 1% भी बैटरी हेल्थ ड्रॉप नहीं हुई थी। उसके ऊपर वीडियो बहुत ही जल्दी इस चैनल पर आने वाली है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपको बताऊंगा कि बैटरी जो है टिप्स के बारे में, कैसे आप अपनी बैटरी हेल्थ को मेंटेन करके रख सकते हैं अगर आप चाहते हैं जो आपके फ़ोन की बैटरी हेल्थ जो है वो मेंटेन रहे। तो मेरा जो 14 Pro Max है उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊँगा और आपको दिखाऊँगा कि बैटरी हेल्थ कैसे मेंटेन करते हैं। यहाँ पर गाइज मैं बात करूँ इस फ़ोन की, तो अभी तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम जो है नहीं आई है, क्योंकि 14 Pro एक अच्छा फ़ोन था, 13 Pro भी बहुत अच्छा फ़ोन था, बट आज के टाइम पर जो 15 Pro सीरीज़ आई है उसका जो प्रीमियम फील वाला आपको जो है वो आपको नहीं महसूस नहीं होगा, क्योंकि iPhone 15 Pro में जो आपको प्रीमियम वो फील नहीं आएगा, क्योंकि उसमें जो बॉडी है वो टाइटेनियम की है और अपना 14 Pro में आप लोग देख सकते हैं आपको स्टेनलेस स्टील की बॉडी मिलती है और ये गाइस सच में बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखता है। और इसका जो ब्लैक वाला कलर था 14 Pro का वो सच में अमेजिंग है। यहाँ पर 15 Pro Max जो 14 Pro Max था वो वाइट कलर में था मेरे पास, और जो ये 14 Pro है ये जेट ब्लैक है। तो ब्लैक कलर आपको iPhone 7 वाली फील दे सकता है यहाँ पर। सो सच में गाइस ब्लैक कलर का iPhone 14 Pro आज भी एकदम किंग लगता है, बहुत ही सुपर क्वालिटी का सुपर प्रीमियम लगता है दिखने में भी और यूज़ करने में भी। बैक साइड में मैंने इतने अच्छे से जो इसको मेंटेन किया हुआ तो बैक साइड में आपको कोई भी स्क्रैचेस देखने को नहीं मिलेंगे। बट पोर्ट्स तो जो है सभी आईफोन्स के गंदे हो ही जाते हैं, तो इनको भी मैं साफ़ करा ही लूँगा। सो फिजिकल कंडीशन एक साल के बाद मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने इसको रखा हुआ है, तो कुछ खास जो है स्क्रैचेस जो है बॉडी पर iPhone 14 Pro की नहीं आए हैं। यहाँ पर गाइस अगर मैं बात करूँ और चीज़ों की तो ये सब कुछ अच्छा चल रहा है, कोई भी कैमरे में प्रॉब्लम नहीं है, जो आपकी स्पीकर में प्रॉब्लम नहीं है, चार्जिंग में प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ अच्छी अच्छी तरीके से जो है अभी मैं इसको चला रहा हूँ गाइस। अगर मैं बात करूँ अपडेट्स वगैरह की तो इसमें जो अपडेट्स आते हैं वो स्टेबल अपडेट जब आता है तभी मैं करता हूँ। कोई भी बीटा डेवलपर बीटा अपडेट जो है इस फ़ोन में जो है मैंने अभी तक इंस्टॉल नहीं किया है, ना ही मैं कोई जो है stable update sorry public beta या फिर डेवलपर बीटा अपडेट जो है मैं यूज़ भी नहीं करता हूँ और आपको रिकमेंड भी नहीं करता हूँ कि आपको वो अपडेट्स जो है यूज़ करने चाहिए। सो यहाँ पर गाइस सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। अब मैं आपको प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ कि एक साल इस फ़ोन को हो कब जाएगा। तो ये पिछले साल 6 दिसंबर को मैंने जो है इस फ़ोन को जो है लिया था और इसकी लिमिटेड वारंटी अभी भी है, एक्सपायर होगी 6 दिसंबर 2023 को, जो कि आने वाला है, बट अभी जो है 11 दिन है। 11 दिन के बाद ये फ़ोन जो पूरी तरह से एक साल का हो जाएगा। तो एक साल के बाद इस फ़ोन की जो कंडीशन थी मैंने आपको दिखाई, काफ़ी अच्छी तरीके से सही है। जब आप इतना पैसा खर्चा करते हो अपने किसी भी iPhone पे तो एक साल बाद भी वो प्रीमियम वाली फील देते हैं। बट अगर आप जो है यही फ़ोन अगर आप कोई सैमसंग का लेते या फिर किसी और ब्रांच का लेते तो आपको एक साल के बाद स्लो फील होता है और काफ़ी प्रॉब्लम आती कि यार अच्छा नहीं लग रहा है। बट iPhone 15 Pro के साथ, 14 Pro के साथ, 13 Pro के साथ ऐसी आपको फील नहीं आने वाली है। सो यहाँ पर मुझे iPhone 14, 14 Pro जो है सबसे अच्छा फ़ोन लगा है, 13 Pro से भी अच्छा लगा। सो अगर आपको गाइस ये iPhone लेना है 14 Pro तो आप बिल्कुल आंख बंद करके आज के टाइम पर भी ले सकते हो। अगर आपका बजट जो है अस्सी हज़ार रुपये है तो अस्सी हज़ार रुपये के आसपास आपको आराम से जो है इंपोर्टेड वाला iPhone 14 Pro one twenty eight G B storage के साथ आपको इजीली मिल जाएगा मार्केट में, गफार मार्केट में, या फिर कहीं से भी आप जो है इसको ले सकते हो जहाँ से आपको सहूलियत हो। सो camera quality में भी काफ़ी जो है फ़र्क आया, camera quality भी बहुत अच्छी है। अगर इसको कंपेयर करोगे 15 Pro से तो आपको मैं कहूँगा कि अगर आपको जो है टाइटेनियम नहीं चाहिए तो सबसे बेस्ट प्रो सीरीज़ का फ़ोन जो मैं कहूँगा अब तक का वो है iPhone 14 Pro। 13 Pro से काफ़ी ज़्यादा बेटर है और 15 Pro से भी काफ़ी लोग कह रहे हैं कि 14 Pro जो है ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी लोगों को ज़्यादा पसंद आई है। सो यहाँ पर आपको टाइप सी अगर हटा दिया जाए तो यहाँ पर आपको सबसे बेस्ट चीज़ जो लगती है मुझे 14 Pro की, वो 14 Pro का जो अपना डिज़ाइन वगैरह है, बिल्ड क्वालिटी वो है। 15 Pro से काफ़ी अच्छा जो है मुझे 14 Pro लगता है। तो अगर आपका बजट अस्सी हज़ार रुपये आप लोग सोच रहे हैं 15 ले लूँ, तो 15 लेने से अच्छा है कि आप iPhone 14 Pro लीजिए। इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले तो मिलता ही मिलता है, साथ ही साथ आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले भी मिलती है।
और यहाँ पर कलर्स भी आपको काफ़ी अच्छे अच्छे मिल जाते हैं, जो है ब्लैक आता है, इसमें सिल्वर भी काफ़ी अच्छा आता है, गोल्ड आता है और इसमें एक ब्लू भी आता है जो कि कलर पर्पल कलर का फ़ोन आया था। सो सारा कुछ मैं कहूँगा 14 Pro काफ़ी अच्छा फ़ोन अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। बाकी गाइस iPhone जो है ये होल्ड करने में काफ़ी सही है, प्रीमियम फील देता ही ये देता है सारा कुछ। मैं कहूँगा 15 से काफ़ी ज़्यादा बेटर है iPhone 14 Pro। 15 सीरीज़ के साथ जो प्रॉब्लम है वो पहली तो प्रॉब्लम है कलर्स की, क्योंकि 15 सीरीज़ में कोई भी कलर्स जो है काफ़ी लोगों को पसंद नहीं आया है, चाहे वो 15 रेगुलर सीरीज़ हो या फिर 15 Pro या फिर प्रो मैक्स की सीरीज़ हो, तो कलर्स का थोड़ा सा प्रॉब्लम है। बाकी उनकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी उतनी अच्छी नहीं, टाइटेनियम टाइटेनियम है लेकिन ठीक है, बट यहाँ पे जब आप फील करोगे उसको यूज़ करोगे तो आपको जो 13 Pro, 12 Pro यानी कि और अपना ये 15 Pro सॉरी 14 Pro है, ये वाली जो फील है स्टेनलेस स्टील वाली बॉडी वो आपको जो है गाइज iPhone 15 सीरीज़ में आपको देखने को नहीं मिलेगी। बट गाइज अगर आप iPhone 15 लेना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए। बिग बिलियन डेज सेल आएगी नेक्स्ट ईयर, तब आपको पचपन से साठ हज़ार के बीच में आराम से iPhone 15 मिल जाएगा, तब आप लीजिएगा। बट अगर आपके पास अस्सी हज़ार रुपये अभी हैं और आप उसको खर्च करना चाहते हो iPhone 15 पे, तो मैं कहूँगा आप जाइए iPhone 14 Pro की तरफ, क्योंकि ये फ़ोन काफ़ी अच्छा है iPhone 15 के मामले में। अगर आप इसको कंपेयर करेंगे हर चीज़ से, चाहे कैमरे से कंपेयर करें, चाहे डिस्प्ले से, चाहे गाइज फील से, तो सब में आपको जो है बेस्ट लगेगा iPhone 14 Pro। तो आज के टाइम का जो सबसे प्रो वाला फ़ोन अच्छा मैं कहूँगा वो है iPhone 14 Pro, ना कि 15 Pro और 13 Pro। सबसे बेस्ट प्राइस में आजकल मिल रहा है iPhone 14 Pro, तो आप ले सकते हैं। मेरे हिसाब से ये एक बेस्ट iPhone हो सकता है आपके लिए। सो गाइज़ यही थी मेरी वीडियो iPhone 14 Pro की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और iPhone 14 Pro से रिलेटेड कोई और वीडियो देखना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा गाइज। मैं मिलता हूँ गाइज आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।